मुझे हर किस्म का मंत्र आता है, जन्म संस्कार का भी, मृत्यु संस्कार का भी, बस यही पता नहीं कब क्या पढ़ना है। समेट रहे हैं कार्यक्रम को। भाई ने बहुत बढ़िया जिक्र किया, मैं डरता हूँ बेटियों के कारण, बाप डरता है। एक चौराहे में एक कुतिया थी, एक चौराहे में एक कुतिया, चार कुत्ते खड़े थे और एक कुतिया आई, देखी चार कुत्ते हैं तो सहम गई। तो एक कुत्ते ने कहा, निकल जाओ बहन जी, हम कुत्ते हैं, आदमी नहीं हैं। आँखी उठा के नहीं, आँखी झुका के बात कर, काबर छत्तीसगढ़ के आदमी होथे एक नंबर। कोनो जवान टूरी के एक्टिवा, मोपेड, प्लेजर बिगड़ जाथे तो लरहा मन पाना पेंचिस धर के आ जाथे। मैडम टेंशन में मत रहिए, अभी ठीक करते हैं। कांक कांक के किक मारही, प्लग साफ करही, तहाँ टूरी हर बन गए, स्टार्ट हो गए, गाड़ी धरी चल दी घर, भैया thank you. टूरा खड़े अगले टूरी बर, काबर छत्तीसगढ़ के आदमी होथे एक नंबर। तै मोर भैंसी गोबर कैसे उठाए? साले ने मोर भैंसी ल बताए, भैंसी के गोबर बोहा सकत है फिर उठा नहीं सकस। हमारी छत्तीसगढ़ में दू ठन कोर्स चालू हुआ थे, बीए इन गो छैना, बीए इन गोबर सैतना, एम एम ए इस छेना थोपना। बड़ा भारी बात कर, अभी कर दूं एफ आई आर तो हो जबे अंदर हैं। छत्तीसगढ़ के आदमी होते एक नंबर। अरे कैसे मितान, तोर भौजी कैसे लगिस रे? जयमाला के बात पूछा थे। ओ इसने एक आंखी छोटे एक आंखी बड़े, अपर डिपर है, लेकिन ठीक है। जयमाला में बैठे रही तो ऐसे लगा जैसे एक क्विंटल धान रखे है, अच्छा मोट है, लेकिन कोई बात नहीं है। साले सबो कुछ खराब है, कुछ बात नहीं। लेकिन जैन टूरी भौजी के आगू पाछू नेंग चार में होत रही से बहिर बाहरी अंदर बाहर अंदर, वो हवे तोर सारी है एक नंबर। आज एक नंबर के तलाश है, छत्तीसगढ़ एक नंबर बनना चाहते है। एक कविता मैं आपके बीच रखत हूँ और कविता के बहुत छोटा अंश रखूं, काबर अब बहुत देरी हो गए, समापन भी हो गए, समापन के समय आ गए है। एक बड़ा महत्वपूर्ण समस्या है। पिछले साल बारह सौ चौहत्तर लड़का बेमेतरा से, बे, सॉरी, छत्तीसगढ़ से भागिस, बारह सौ चौहत्तर, जेमा सात सौ जन मिलिन, बाकी नहीं मिलिन। ये बच्चे जो घर से भाग जाते हैं और क्या माँ बाप के ऊपर बीते, बीतता है ये उनको पता नहीं है। इस दर्द पर मैंने एक कविता लिखी है।
बेटे ने सुबह सुबह कहा, बाप सौ रुपए का नोट निकालो, इस पर डिबेट करा लो। अरे इस पर तो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन भी हो सकता है, जो सौ रुपया नहीं दे वो मेरा बाप नहीं हो सकता है। पत्नी ने कहा, अच्छा बाप से ही बात करने की यही तमीज है? बोले, ये तो फटी हुई कमीज है। मैंने जवाब दिया, कमीज फटी है तो उसमें जेब नहीं है और तुझको देने के लिए मेरे पास सौ रुपये का नोट नहीं है। न मालूम सुबह से शाम क्या करते हो, दिन भर आवारा गर्दी करते हो, कपड़े जूते परफ्यूम ने तुम्हें निगल लिया है। अजी सुनती हो, ये लड़का हाथ से निकल गया है। हाँ, हाथ से निकल गया हूं तो घर से भी निकल रहा हूं। जाओ बेटा, कहाँ जाओगे? भूख लगेगी तो दाना चुगने इसी घोंसले में आओगे। वो गया भाई साहब, फिर लौट कर ही नहीं आया। हम माँ बाप थे, हमें उसके याद ने सताया। हमने उसके दोस्तों का दरवाज़ा खटखटाया, हर जगह से एक ही जवाब आया, अंकल राजू तो नहीं आया, राजू तो नहीं आया। पत्नी लगी चीखने चिल्लाने, देने लगी चाने। जवान बेटे को कभी कोई ऐसे डांटता है? जमाना बदल गया है राजू के पापा, अगर बेटा डांटे तो बाप चुप हो जाता है, बेटा डांटे तो बाप चुप हो जाता है। सौ रुपए दे देते तो कौन सा तूफान आ जाता, मेरा बेटा तो बच जाता। अब तो थक हार कर होटल, पनवाड़ी, शराब की दुकान और तो और कब्रिस्तान, मैंने सब जगह पता लगाया, न पता लगना था न पता लग पाया। थक हार कर रोते गाते थाने पहुंचा, फोटो दिखाकर कहा ये मेरा बेटा है, घर से भाग गया है। थानेदार ने कहा ये मिथुन, अभी अभी एक लड़के ने ट्रेन में कट के जान दी है, जाकर देखिए कहीं आपका बेटा तो नहीं है। मैं गया, दौड़ कर गया, देखा और खुश हो गया, वो मेरा बेटा नहीं था, लेकिन मैं भूल गया वो किसी और का बेटा तो था। मैं भूल गया वो किसी और का बेटा था, था। अब सुबह होते ही शाम हो जाती है। पत्नी राजू राजू करके चिल्लाती है, उसके सपने भी हमें बहुत आते हैं। मैंने थक हार कर अखबार में विज्ञापन दिया, बेटा राजू जहां कहीं हो आ जाओ, हम तुमको कुछ नहीं कहेंगे, तुम कहो तो चुप ही रहेंगे। जब से तुम गए हो तुम्हारी माँ ने खाना पीना छोड़ दिया है, वो सपने बो रही है। जब से गए हो बेटे वो लगातार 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 रो रही है। लौट आओ बेटे, लौट आओ, लौट आओ बेटे, लौट आओ।